Welcome viewers, आज हम बात करेंगे hepatitis B वायरस से इन्फेक्टेड पर्सन अगर आपके फैमिली में है तो आपको क्या प्रिकॉशंस लेनी है, hepatitis B की PREVENTION के लिए क्या किया जाए और अगर आप hepatitis B से ग्रसित है तो क्या फूड आपने लेने हैं। अगर आपके फैमिली में कोई hepatitis B से इन्फेक्टेड पर्सन है तो सबसे पहले जो है आपने सारे फैमिली मेम्बर जो भी आपके माता पिता है, बच्चे हैं, भाई बहन हैं, उन सभी का hepatitis B सरफेस एंटीजन का टेस्ट करवाना है। अगर ये टेस्ट पॉजिटिव है तो इसका मतलब है कि उनमें इन्फेक्शन है और उन्हें फर्दर इवेल्यूशन की ज़रूरत है कि उनमें ट्रीटमेंट रिक्वायर्ड है कि नहीं है। अगर ये टेस्ट नेगेटिव है तो हम इसमें फर्दर टेस्ट करेंगे एक antibody to hepatitis B surface antigen का, जो कि हमें बताता है कि क्या इन लोगों में इम्यूनिटी है hepatitis वायरस के लिए कि नहीं है। अगर आपका antibody to H B S antigen जो है वो 10 मिली इंटरनेशनल यूनिट पर एम एल से ज़्यादा है तो इसका मतलब है कि जो पर्सन है वो प्रोटेक्टेड है और इम्यून है इन्फेक्शन से और इन्हें वैक्सीनेशन की ज़रूरत नहीं है। जिस भी फैमिली मेम्बर का जो antibody to hepatitis B surface antigen ten milli international unit per M L से कम है तो ऐसे फैमिली मेम्बर को वैक्सीनेशन की ज़रूरत है। इसके अलावा जो आपका स्पाउस है उसके साथ आपने barrier method of contraception use करना है, जैसे कि कॉन्डम का यूज़ करना है, जब तक कि आपके स्पाउस में एक प्रोटेक्टिव लेवल ऑफ एंटीबॉडी नहीं बन जाते हैं। इसके अलावा जो इन्फेक्टेड पर्सन है आप फैमिली में, उसे अपना जो है razor, razor blade, toothbrush, nail clippers share नहीं करने हैं अपने दूसरे फैमिली मेम्बर के साथ। अगर उनको कोई चोट लग जाती है, इंजरी लग जाती है ऐसे इन्फेक्टेड पर्सन को, जो ओपन वुंड है उसको इमीडिएटली कवर करना है ड्रेसिंग करके। अगर कोई भी ब्लड स्पिलेज है, जैसे एक फ्लोर के ऊपर कोई ब्लड गिर गया है, तो उसे जो है ब्लीच के साथ क्लीन करना है, क्योंकि जो वायरस है वो ब्लड में, इवन ड्राइड ब्लड में भी सात दिन तक सर्वाइव कर सकता है। तो ये सारी प्रिकॉशन आपने जो है लेनी है फैमिली में, अगर आपके फैमिली मेम्बर में कोई hepatitis B वायरस से रिलेटेड पेशेंट है। अब हमने PREVENTION, hepatitis B वायरस की PREVENTION के लिए क्या करना है। इन जनरल जो है हमारे पास hepatitis B वायरस से PREVENTION के लिए एक बहुत ही इफेक्टिव जो है वैक्सीन अवेलेबल है, जो इसकी एफिकेसी 95% से ज़्यादा है। ये जो वैक्सीन है ये सारे बच्चों को, जो भी बच्चे इंडिया में बॉर्न होते हैं, सबको जो है बर्थ के बाद लगाई जाती है। जो भी अडल्ट अनवैक्सीनेटेड है, आइडली सारे अडल्ट को जो है अपना और चिल्ड्रन को जो है अपना hepatitis B वायरस का वैक्सीनेशन लेना चाहिए, जो भी अनवैक्सीनेटेड है। अगर सारे लोग ये नहीं लगाते हैं तो एट रिस्क, जो हाई रिस्क सिचुएशन में जो लोग हैं उन्हें जो है अपना पूरा वैक्सीनेशन करवाना चाहिए। जो हाई रिस्क सिचुएशन में जनरली हैं वो हैं जैसे हेल्थ केयर वर्कर है, डेंटिस्ट है, सर्जन है और हेल्थ केयर वर्कर है जिनका इन्फेक्टेड जो पेशेंट्स के साथ है उनका कॉन्टैक्ट रहता है, उन्हें अपना वैक्सीनेशन कराना चाहिए और उन्हें जो है अपना antibody to hepatitis B surface antigen भी चेक करते रहना चाहिए कि उनमें प्रोटेक्टिव लेवल ऑफ एंटीबॉडी है कि नहीं है। इसके अलावा जो हेमोडायलिसिस पेशेंट है, जो हेमोडायलिसिस का स्टाफ है, हेमोफिलिक पेशेंट है, जो होमोसेक्सुअल है, जो पर्सन है जिसके मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर है या हाई रिस्क सेक्सुअल बिहेवियर में जो एंगेज्ड है, जिनको सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीजेज़ है, इन सभी को भी अपना वैक्सीनेशन करवाना चाहिए क्योंकि ये जो है ज़्यादा एक्सपोजर में रिस्क में होते हैं। इसके अलावा जो भी पेशेंट क्रोनिक लीवर डिजीज़ से ग्रसित हैं, जिनको डायबिटीज़ की बीमारी है, उन्हें भी hepatitis B वायरस का वैक्सीनेशन करवाना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि खाने पीने का क्या जो है इसमें ध्यान रखना चाहिए जो भी hepatitis B वायरस से संबंधित रोगी है। सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको कहना चाहूँगा कि जो hepatitis B वायरस है, इसका कोई भी अल्टरनेटिव मेडिसिन में इसका कोई ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है। आपको कोई भी हर्बल या आयुर्वेदिक या अदर ड्रग्स जो है इसके लिए नहीं लेनी चाहिए। ये जो है लीवर को डैमेज कर सकती है। आपको अल्कोहल का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए क्योंकि अल्कोहल से लीवर ख़राब होता है और जिनको hepatitis B वायरस है उनमें ये रिस्क ज़्यादा रहता है। इसके अलावा जो खाने पीने का जहाँ तक संबंध है, यहाँ पे कोई ऐसी डाइटरी रिस्ट्रिक्शन बहुत ज़्यादा नहीं है। आप एक नॉर्मल बैलेंस डाइट ले, आपको लेनी चाहिए जिसमें आप फ्रूट्स लें, वेजिटेबल्स लें, पल्सेस, दालें लें, राइस लें, जो भी नॉर्मल खाना घर में बनता है वो आप सब कुछ खा सकते हैं। इसमें किसी भी खाने की पर्टिकुलर मनाही नहीं है। कुछ लोग हल्दी का सेवन बंद कर देते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है, आप ये सब कुछ जो है वो खा सकते हैं। हाँ, आप थोड़ा सा घी और जो बटर है, सैचुरेटेड फैट है और जो रेड मीट है उसका सेवन थोड़ा कम कीजिए क्योंकि इससे जो है लीवर में फ़ैट होने की जो है संभावना रहती है। इसके अलावा जो आपने ध्यान रखना है, आपने एक नॉर्मल बॉडी वेट मेंटेन करना है। आप अगर ओबीज़ हो जाते हैं तो आपको लीवर में फ़ैट इकट्ठा हो सकता है, जो कि hepatitis B पॉजिटिव लोगों के लिए अच्छा नहीं है। जो कुछ फूड हैं जो कि स्पेशली लोग कहते हैं कि लीवर के लिए आप हमें बताइए कि कौन सा फूड ज़्यादा अच्छा है, तो कुछ फूड मैं बताता हूँ जिनमें एंटीऑक्सीडेंट का लेवल ज़्यादा होता है, जो आपके लीवर के लिए ज़्यादा अच्छे होते हैं। हैं जैसे कि कॉफ़ी, अगर आप ब्लैक कॉफ़ी का सेवन करते हैं, दो से तीन कप कॉफ़ी दिन में लें तो ये आपके लीवर के लिए अच्छा रहता है। बीट रूट अगर आप लें तो वो भी आपके लिए अच्छा होता है, इसमें एंटीऑक्सीडेंट काफ़ी अच्छी मात्रा में होते हैं। आलमंड्स आपके लिए जो होते हैं ये लीवर के लिए अच्छे होते हैं। इसके अलावा जो क्रूसीफेरस वेजिटेबल्स है जैसे ब्रोकली है, इनमें भी एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है। ये भी जो है आपके लीवर के लिए अच्छा फूड जो है माना जाता है। इसके अलावा कुछ मिसकंसेप्शंस को दूर करने के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि जो ये इन्फेक्शन है ये एक दूसरे के साथ में बैठने से, एक घर में रहने से, एक वॉशरूम यूज़ करने से नहीं फैलता है। ये एक दूसरे से हाथ मिलाने से, एक दूसरे को हग करने से, साथ में खाना खाने से और किस करने से भी नहीं फैलता है। ना ही ये कफिंग और स्नीजिंग के द्वारा फैलता है। आप नॉर्मली जो है घर परिवार में जो है एक दूसरे के साथ रह सकते हो, साथ में बैठ के खाना खा सकते हो, तो ये इन्फेक्शन एक दूसरे को ऐसे स्प्रेड नहीं करेगा। हाँ, जो आपको मैंने बताया है ब्लड और बॉडी फ्लूइड से रिलेटेड प्रिकॉशंस, उसका आपने ध्यान रखना है। जो लोग एक्सपोज हो जाते हैं मान लीजिए इन्फेक्शन के लिए, जैसे कि आप हेल्थ केयर वर्कर हैं, आपको एक नीडल स्टिक इंजरी हो जाए या कोई बॉडी फ्लूइड या ब्लड से कॉन्टैक्ट हो जाए, तो उस केसेस में, और आप अनवैक्सीनेटेड हो, तो उस केसेस में आपको जो है इमीडिएट जो है hepatitis B इम्यून ग्लोबुलिन का इंजेक्शन लगवाना है। जो hepatitis B इम्यून ग्लोबुलिन है वो एक रैपिड इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है हमें hepatitis B वायरस के अगेंस्ट। इसमें जो है एंटीबॉडी होते हैं hepatitis B सरफेस एंटीजन के लिए। साथ में ही आपने वैक्सीनेशन शुरू करनी है। ऐसे ही किसी सेक्सुअल कॉन्टैक्ट के द्वारा एक्सपोजर होता है किसी इन्फेक्टेड पर्सन के द्वारा, तो सिमिलरली आपने hepatitis B इम्यून ग्लोबुलिन का इंजेक्शन लगाना है और वैक्सीनेशन करना है। अगर इन्फेक्टेड मदर से बच्चों का एक्सपोजर होता है तो उसमें भी इम्यूनोप्रोफाइलैक्सिस देना है, hepatitis B इम्यून ग्लोबुलिन का इंजेक्शन लगाना है और वैक्सीनेशन करना है। तो इन सारी बातों का ध्यान रखिए। आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपके काम आए। Thank you.